तो गैज यह अपनकी फर्स्ट ब्लॉग है तो ट्राइक करते हैं कि वीडियो को अच्छा से च्छा बनाया जाए च्छी व्लॉटी में रखा जाए फर्स्ट ब्लॉग है थो ठोड़ी बहुत गल्ती हो सकती है क्या नजारा यार क्या पार्टी पहले से वाव तो ट्राइ कर रहे हैं वीडियो को अच्छी बनाने के अगर जे वीडियो में कुछ कमी हो तो प्लीज माफ किर देना लेकिन वीडियो को लाइक जरूर करना यार बहुत मेनत लगा है इस वीडियो को बनाने में और फस्ट व्लॉग है हम लोगों का फस्ट मोटो कि जितना भी अच्छा हो सकता है हम लोग ट्राइब कर रहे हैं अच्छा क्वालिटी मिंटेन करके रखने का कि अभी नाइट का नजारा अलग ही कुछ है कि इतना मज़ा आ रहा है ना बाइक चलाने में सचेल हे डाइब करने को हैं करा फोर आप प्रकाषिया हैं के उस सचेले के शार कर सकते हैं देंगे आप देन मैं आप एक और अब लग यहां कि संतर से ह्मचार चाल किया जाता है जिसा आप反ाव के बाएक होना पड़ा तो अब देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है अच्छी तरह से वीडियो शुट हुआ है गईस वाउ मजा है कुछ लग है नहीं बाइक चलाने का कुछ विए किजिए बाइक चलाने में जो मज़ा है न वाई एक बाइकर ही समझ सकता है कि इतना मज़ा आता है बाइक को चलाने में यह बहुत खतरनाक मोड़ है यहां पर बहुत अच्छे से चलना पड़ता है नहीं तो कि देख सकते हैं आप किस तरह से हम दोग यहां पर राइड कर रहे हैं और यह अपन के फॉस्ट वीडियो है अच्छी लगी हो तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना गाइस है कि अच्छी हम लोग आज टाउन में सुट कर रहे हैं फर्स्ट वीडियो है इसलिए बाहर नहीं निकले हैं रात का टाइम हो गया सब से टप करते-करते कि आझ मिलाते हैंमलाते सब्सक्राइब क्या बलता है है कि कि अच्छी अच्छी श्ट पर कि इसलिए जैसे भी किसी भी तरह इसको शूट किये और मोटो ब्लोगिंग का तो अपना भाई सब पहले से शौक था न यह आगे हम लोग मेन हाईवे तो कि बहुत ही डिंजर जोन है भाई बहुत ही डिंजर जोन है यह मज़ा आता है इसमें बाइक चलाने में तो तीन के टाइम में भी इसका हम लोग वीडियो सुट करेंगे इसको वीडियो अब कंटिनुएसली आता रहेगा तो देखिएगा और चैनल को थोड़ा सा प्यार देजिएगा गाईज अपना भी यह मुंसिप आलेटी का जो कचरा होता है नो कचरा से ढोकर ले जा रहे हैं अभी तो चलिए आगे से टर्न लेते हैं और फिर चलते हैं और क्या बात है अधि कुछ अलगे नहीं विडियो का मजा इसा लागे रहे हैं कि अभी हम लोग पुलसर पर सुट कर रहे हैं और आप लोगों का प्यार मिलेगा आप लोग अगर साथ दिजिएगा तो यक दिन शूपर भाइक भी ज़रूर लेंगे गाईज अभी तो फिलाल हमारी बसंती ही है और इसी से सुट कर रहे हैं क्योंकि राइडिंग करने का मुझे भी बहुत जुनो नहीं बाईज और इसलिए हम लोगों ने राइडिंग स्टार्ट में किया हूं यही रेजन है कि मैंने राइडिंग स्टार्ट किया है गाइस ओ खुदा बहुत मज़ा आता है गाइस बहुत देखिए जैसे कि ये फूल लाइट जो करके आता है न फूल फॉक्स पना कर ऐसे मत करना गाइस कभी बाइक चलाते हुट तो बहुत दिक्त होती है जो आगे से गाड़ी आती है न उसको इसलिए मैं भी अपना फूल लाइट ओन नहीं करता हूं क्योंकि हम लोगों को तो अच्छा लगता है न लेकिन जो आगे से आता है उसको थोड़ा सा दिक्त हो जाता है इसी वज़ा से कई सारी एक्सिडेंट भी ह होती है गाई तो इसलिए अपने बारे में नहीं दुसरों के बारे में भी सोचना करो तो थोड़ा सा दुसरे के बारे में भी अपने सेलफिश मत बनो इतना कि अधि कि अधि अधि